Hello everyone, welcome to you your YouTube channel theconcept. जय हिंद टू ऑल। आज हमारे पास Himachal Pradesh जीके सीरीज का lecture नंबर 6 है। इस lecture नंबर 6 में हम बात करेंगे Himachal Pradesh के इलेक्शंस के बारे में, यानी कि Himachal Pradesh की पॉलिटिक्स, किस तरह से भारत में Himachal Pradesh के राज्य में राजनीति कैसी रही है और इस राजनीति में किस किस पार्टी की क्या क्या परफॉर्मेंस है। साथ में हम इस video lecture में डिस्कस भी करेंगे जो लास्ट 2022 में Himachal Pradesh की विधानसभा के इलेक्शंस हुए हैं, उसमें किस तरह की परफॉर्मेंस किस पार्टी की रही है। ये video lecture आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो HP गवर्नमेंट के एग्जाम्स देंगे, जैसे कि पटवारी, JOA, Himachal Pradesh service selection commission, HP police, constable और एसआई, एलाइड सर्विसेज, नायब तहसीलदार और एचएस की सर्विसेज के लिए। चलिए शुरू करते हैं वेरी इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट lecture. इस video lecture में पहले हम बात करते हैं National Politics of Himachal Pradesh. राष्ट्रीय राजनीति में Himachal Pradesh का योगदान कैसे है या जो राष्ट्रीय राजनीति है वो किस तरह से Himachal Pradesh में चलती आ रही है या देखी जा रही है। तो सबसे पहले पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में जानते हैं Himachal Pradesh के। तो नेशनल पॉलिटिक्स की बात करें तो इसमें बेसिकली पार्लियामेंट का जिक्र होता है। पार्लियामेंट के बारे में हम जानते हैं कि दो सदनों से मिलके बना है, लोकसभा और राज्यसभा। तो टोटल पार्लियामेंट्री सीट्स हैं HP की 7, वहीं लोकसभा की सीटें हैं 4, मंडी, हमीरपुर, शिमला एंड कांगड़ा। इन 4 जगहों से मिलके बनी हैं Himachal के लोकसभा की 4 सीटें। वहीं राज्यसभा की सीटों की बात की जाए तो Himachal Pradesh से राज्यसभा की सीटें हैं 3 और ये जगह के आधार पे नहीं होती है। जो लोकसभा की सीटों पे इलेक्टेड होते हैं पर्सन वो डायरेक्टली इलेक्टेड है। डायरेक्टली मींस कि हम Himachal के आम जनता इन लोगों को वोट करती हैं। वहीं जो राज्यसभा के मेंबर्स होते हैं वो इनडायरेक्टली इलेक्टेड है। बेसिकली इनको आम जनता नहीं, जो आम जनता के चुने गए प्रतिनिधि है आगे वो उनको चुनावित करते हैं। चलिए लोकसभा की परफॉर्मेंस देखते हैं Himachal Pradesh से किस तरह रही है। तो पहले लोकसभा के इलेक्शन फर्स्ट देखे गए थे 1952, जिसमें टॉप किया था आईएनसी ने। उस समय Himachal Pradesh में लोकसभा की 4 सीटें थी तो चारों की चारें आईएनसी ने जीत ली। सेकंड आता है, सेकंड लोकसभा का रहा है 1957, जिसमें फिर से कांग्रेस ने चारों की चारों सीटें जीत ली। थर्ड आता है आपका लोकसभा का इलेक्शन 1962, जिसकी चारों की चारों सीटें फिर से कांग्रेस ने जीत ली। चौथी लोकसभा के इलेक्शन हुए 1967, उस समय Himachal में एरिया का बदलाव हुआ और उस समय Himachal में कुल सीटें होगी 6। दो सीटें जो 4 ये रेगुलर चलती आ रही हैं, दो सीटें जुड़ी थी जिनका नाम था चंबा और महासू। ये पांचवी और छठी जो थी वो सीटें जोड़ी गई और छह की छह सीटें फिर से कांग्रेस ने विजय प्राप्त की। पांचवी लोकसभा के इलेक्शन हुए 1972 में, पर इस बार फिर से सीटों की संख्या चार कर दी गई, जो 1971 का सेंसस था उसके अनुसार। और उस समय फिर से कांग्रेस ने चारों की चारों सीटों पर विजय हासिल की। छठी लोकसभा के इलेक्शन हुए हैं 1977। इस समय थोड़ा सा बदलाव देखा गया और एक नई पार्टी जनता पार्टी, जिसने पूरी तरह से कांग्रेस को हरा दिया और चारों की चारों सीटें जीत ली जनता पार्टी ने। सातवीं लोकसभा के इलेक्शन हुए हैं 1980 में, 1980 में देखे गए। रीजन बिहाइंड इट कि पार्टियों जो बनी थी जनता पार्टी, इस पार्टी की सरकार ही गिर गई। तो 1980 में फिर से लोकसभा बनी सातवीं, जिसमें चारों की चारों सीटें कांग्रेस ने जीत ली। इस बार जनता पार्टी को कोई भी सीट नहीं मिली। आठवीं लोकसभा के इलेक्शन हुए 1984 में, जिसमें चारों की चारों सीटें आईएनसी ने फिर से जीत ली। नौवीं लोकसभा की बात करें तो नाइन्थ लोकसभा के इलेक्शन 1989 में, जिसमें तीन सीटें जीती बीजेपी ने और वहीं एक सीट जीती कांग्रेस ने। दसवीं लोकसभा की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यानवे में ये इलेक्शन हुए, तो इस बार बीजेपी ने दो सीटें जीती और कांग्रेस ने भी दो सीटें जीती। ग्यारहवीं लोकसभा की बात करें उन्नीस सौ छियानवे में हुई है, जिसमें आईएनसी ने चार सीटें जीती और बीजेपी को इस बार एक भी सीट नहीं मिली। बारहवीं लोकसभा की बात करें तो उन्नीस सौ अठानवे में हुए थे, जिसमें बीजेपी ने तीन सीटें जीती और आईएनसी ने एक सीट जीती। तेरहवीं लोकसभा की बात करें तो इसके इलेक्शन 1999 हुए। इस समय क्या हुआ, हिमाचल में थोड़ा बदलाव देखा गया, कांग्रेस पार्टी टूट गई। कांग्रेस पार्टी से एक उनके सीनियर मोस्ट लीडर सुखराम जी, जिन्होंने पार्टी को छोड़ा और उन्होंने अलग से एक पार्टी बना दी जिसका नाम रखा गया हिमाचल विकास कांग्रेस। तो उन्नीस सौ निन्यानवे के लोकसभा इलेक्शन में जो बीजेपी ने तीन सीटें जीती और वहीं एक सीट पे विजय हासिल की हिमाचल विकास कांग्रेस ने। चौदहवीं लोकसभा की बात करें तो ये बनी थी 2004 में। इस लोकसभा में आईएनसी ने तीन सीटें हासिल की और वहीं बीजेपी को एक सीट मिली। पंद्रहवीं लोकसभा की बात करें 2009 में बनी है, जिसमें बीजेपी ने तीन सीटें हासिल की और कांग्रेस को एक सीट मिली। सोलहवीं लोकसभा जो कि पहली एनडीए गवर्नमेंट की लोकसभा थी, जो 2014 में बनी थी, जिसमें चारों की चारों सीटें बीजेपी ने जीत ली और आईएनसी को कोई भी सीट नहीं मिली। वर्तमान समय में जो लोकसभा चल रही है सतारहवीं लोकसभा, जिसके इलेक्शन 2019 में हुए थे, तो 2019 के इलेक्शन के अकॉर्डिंग बीजेपी ने चारों सीटें जीत ली और एक कांग्रेस ने। बट 2021 में Himachal के मंडी कॉन्स्टिट्यूएंसी के जो बीजेपी थी उनकी डेथ हो गई थी, तो इसके कारण फिर से बाईपास इलेक्शन हुए तो बीजेपी इस सीट को हार गया। अब वर्तमान समय में बीजेपी की, की तीन सीटें हैं और कांग्रेस की एक सीट। इस कांग्रेस की एक सीट पे Himachal Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह जी की पत्नी प्रतिभा सिंह जी हैं। तो इस समय बीजेपी की तीन सीटें हैं और कांग्रेस की एक सीट है। तो इस तरह से ये परफॉर्मेंस रही है Himachal में नेशनल पॉलिटिक्स यानी कि लोकसभा में। चलिए अब डिस्कस करते हैं State Politics के बारे में। राज्य की राजनीति Himachal Pradesh में किस तरह से परफॉर्म करती है। State Politics की बात करें तो इस समय कुल सीटें हैं 68, जैसे कि हम देखते आ रहे हैं विधानसभा की सीटें हैं 68 और जो विधानसभा का नेचर है वो है यूनिकैमरल, मतलब Himachal Pradesh में जो लेजिस्लेटिव असेंबली है यानी लेजिस्लेचर है वो सिंगल है, यानी कि उसमें विधानसभा है और विधान परिषद नहीं है। नो विधान परिषद इन Himachal Pradesh, जिसको लेजिस्लेटिव काउंसिल बोलते हैं। 2022 के इलेक्शन से पहले Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री थे श्री जयराम ठाकुर जी, जो वर्तमान समय में लीडर ऑफ ऑपोजिशन हैं विधानसभा में, और 2022 के इलेक्शन में इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर बने सुखविंदर सिंह सुक्खू जी, जो कि आईएनसी से संबंध रखते हैं। वर्तमान समय में जो HP Vidhansabha के स्पीकर हैं उनका नाम है कुलदीप सिंह पठानिया। चलिए विधानसभा के जो सीटें हैं उसके बारे में जानते हैं कि डिस्ट्रिक्ट वाइज कितनी सीटें किस जिला में हैं। तो पहले बात करते हैं कुल सीटें हैं Himachal Pradesh की विधानसभा की 68, वहीं टोटल एसटी की एससी की सीटें हैं, शेड्यूल कास्ट की सीटें हैं 17 और एसटी की सीटें हैं 3, तो कुल रिजर्व सीटें बोल सकते हैं 20 हैं। और एसटी की सीट बात करें तो कहां कहां से है, एक भरमौर चंबा से, दूसरी किन्नौर से, तीसरी लाहौल स्पीति से। तो मात्र 3 एसटी की सीटें मिलेंगी आपको Himachal Pradesh से। डिस्ट्रिक्ट वाइज सीटों की डिस्ट्रीब्यूशन देखें तो पहले बात करते हैं कांगड़ा जिला। कांगड़ा जिला में कुल सीटें हैं 15, जिनमें से 3 सीटें एससी के लिए हैं और एसटी के लिए कोई भी सीट नहीं है। सेकंड है मंडी। मंडी की कुल सीटें हैं 10, एससी की 3 हैं, एसटी की कोई भी नहीं है। शिमला की बात करें तो शिमला जिला में कुल 8 सीटें हैं, वहीं एससी की 2 सीटें हैं रामपुर और रोहडू की। एसटी की कोई भी सीट शिमला जिला में नहीं है। नेक्स्ट है हमीरपुर। हमीरपुर जिला की कुल सीटें हैं 5, जिसमें एससी की है 1 सीट और एसटी की कोई भी सीट नहीं है। नेक्स्ट है चंबा जिला। चंबा जिला में कुल सीटें हैं 5, वहीं एससी की 1 सीट है, सॉरी 4 सीटें हैं और एसटी की 1 सीट है, जो कि हमने बात की भरमौर की।
और एससी की कितनी सीटें हैं? एससी की हैं एक सीट, वो मिलेगी आपको चुरा में। तो कुल चंबा की पाँच सीटें, जिनमें से दो रिजर्व हैं और तीन जनरल, एससी की चुरा और एसटी की भरमौर। नेक्स्ट है सोलन डिस्ट्रिक्ट। सोलन जिला में कुल सीटें हैं पाँच, दो सीटें एससी की हैं और एसटी की कोई भी सीट नहीं है। ये मिलेगी आपको कसौली और सोलन की। नेक्स्ट है सिरमौर जिला। सिरमौर जिला में भी पाँच सीटें हैं, दो एससी की सीटें हैं, एसटी की कोई भी सीट नहीं है। ऊना जिला, ऊना जिला में वर्तमान समय में पाँच विधानसभा की सीटें हैं, जिनमें एससी की एक सीट चिंतपूर्णी की, एसटी की कोई भी सीट नहीं है। कुल्लू जिला की बात करें तो कुल्लू जिला में कुल वर्तमान समय में चार सीटें हैं, जिनमें एक सीट एससी की है जो आनी की है, एसटी की कोई भी सीट नहीं है। बिलासपुर जिला की बात करें, बिलासपुर जिला में वर्तमान समय में चार सीटें हैं, एक सीट मिलेगी एससी की और एसटी की कोई भी सीट नहीं है। नेक्स्ट है लाहौल स्पीति जिला। लाहौल स्पीति जिला में विधानसभा की एक ही सीट है, जहाँ एससी की कोई भी सीट नहीं है और ये एक की एक सीट भी एसटी को ही संबंध रखती है। लास्ट जिला है किन्नौर। किन्नौर जिला की कुल सीटें हैं एक और ये भी एसटी की है। तो इस तरह से एसटी की तीन, एससी की सत्रह और कुल मिला के अड़सठ सीटें हैं हिमाचल विधानसभा की। चलिए हिमाचल विधानसभा के इलेक्शंस की परफॉर्मेंस देखते हैं आजादी से लेके अब तक कितनी विधानसभाएँ अभी तक बैठ चुकी हैं और किस किस पार्टी की किस तरह से परफॉर्मेंस रही है। पहली विधानसभा, पहली विधानसभा के इलेक्शन हुए थे 1952 में, जिसमें टॉप किया था आईएनसी ने। आईएनसी ने कुल 36 सीटों में से 24 सीटें जीती। वहीं सेकंड नंबर पे रही थी किसान मजदूर प्रजा पार्टी, इस पार्टी ने तीन सीटें जीती और थर्ड नंबर पे रहे इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जिन्होंने आठ सीटें जीती। फोर्थ नंबर पे आए थे शेड्यूल कास्ट फेडरेशन, एक पार्टी थी जिसने एक सीट जीती। तो 36 सीटों में विजय रही थी आईएनसी और Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री बने आईएनसी जी के doctor Y S Parmar. Second विधानसभा के इलेक्शन हुए हैं 1967, जिसमें टोटल सीटें थी उस समय 60, क्योंकि बहुत सारे जिले हिमाचल में बन चुके थे। तो 60 सीटों में से आईएनसी ने 34 सीटें जीती, वहीं इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को 16 सीटें मिली। नेक्स्ट है आपका बीजीएस, जो आपका भारतीय जनसंघ है, उसको सात सीटें मिली। CPI communist party of India को दो सीटें और स्वतंत्र पार्टी को एक सीट। तो इस 60 सीटों में सबसे ज्यादा सीटें हासिल की आईएनसी ने। तो आईएनसी 34 सीटों के साथ फिर से टॉप पे रहा और डॉक्टर वाई एस परमार दूसरी बार हिमाचल के मुख्यमंत्री बने, तीसरी बार बने हिमाचल के मुख्यमंत्री। तीसरी विधानसभा की बात करें तो इसके इलेक्शन हुए थे 1972। कुल सीटें थी उस समय 68, जो वर्तमान समय में भी 68 है। आईएनसी ने जीती 53 सीटें और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को मिली सात सीटें। वहीं बीजीएस, बीजीएस को मिली पाँच सीटें और एलआरपी लोकराज पार्टी को दो सीटें, कम्युनिस्ट पार्टी जो मार्क्सिस्ट थी उसको एक सीट मिली। तो कुल मिला के आपकी 68 सीटों में विजय रहा है कांग्रेस 53 सीटों के साथ। जो बीच भारतीय जनसंघ है इसको सिर्फ पांच ही सीटें मिली थी इसमें। फोर्थ विधानसभा की बात करें 1940, 1977 में इसके इलेक्शन हुए थे, तो इसके इलेक्शन में टॉप किया था क्योंकि कुछ बदलाव देखा गया। कांग्रेस पार्टी पूरी तरह से देश में पिट चुकी थी और यहाँ पे राज्य में भी इसका बुरा हाल था। तो जनता पार्टी जनसंघ से मिलके से अलग होके बनी थी एक जनता पार्टी। जनता पार्टी की ने 53 सीटें जीती। वहीं सेकंड रैंक पे रहा आईएनसी मात्र 9 सीटों के साथ, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को 6 सीटें मिली। तो कुल 68 सीटों में विजय रही जनता पार्टी और पहली बार गैर कांग्रेसी सीएम बने शांता कुमार जी। नेक्स्ट बात करते हैं पांचवें विधानसभा, जिस पांचवें विधानसभा के इलेक्शन हुए थे 1982 में, जिसमें टोटल सीटें थी 68, तो आईएनसी ने जीती 31 सीटें, वहीं बीजेपी ने 29 सीटें और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को 6 सीटें और जो जनता पार्टी थी वो 2 सीटें। यहाँ पे बीजेपी पार्टी उभर के आई और उसने 29 सीटें जीती। और पांच में इलेक्शन 1982 में तो कांग्रेस ने इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स के साथ अलायंस करके विजय हासिल की और मुख्यमंत्री बने रामलाल ठाकुर जी। सिक्स्थ विधानसभा की बात करें 1985 में इलेक्शन हुए हैं, कुल सीटें थी 68। आईएनसी ने इस बार बहुत ही बड़ी विजय हासिल की, 58 सीटें। वहीं बीजेपी को मात्र, भारतीय जनता पार्टी को मात्र 7 सीटें मिली, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को 2 सीटें मिली और वहीं एक पार्टी थी लोकदल जिसको मात्र एक सीट मिली। तो आईएनसी ने अपनी गवर्नमेंट फॉर्म की और Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री बने राजा वीरभद्र सिंह। नेक्स्ट बात करें सातवीं विधानसभा जिसके इलेक्शन 1990 में हुए थे, वहीं इस इलेक्शन में टॉप किया बीजेपी ने 46 सीटों के साथ। कुल 68 में से बीजेपी 46 सीटें लेगी। वहीं जनता दल को 11 सीटें मिली और जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है उसको एक और सीपीआई को मात्र एक सीट मिली, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया को। तो बात करें तो सातवीं विधानसभा में जो पार्टी ने फॉर्म की सरकार वो थी बीजेपी 46 सीटों के साथ। तो दूसरी बार Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री बने शांता कुमार जी। नेक्स्ट बात करें आठवीं विधानसभा जिसके इलेक्शन 1993 में हुए थे।
इस इलेक्शन में भी सीटें कुल 68 थी, वही टॉप किया आईएनसी ने 52 सीटों के साथ, क्योंकि शांता कुमार जी की गवर्नमेंट सिर्फ तीन साल सर्वाइव कर पाई, दो साल तक, क्योंकि उसके बाद इन यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लग गया और सरकार गिर गई। तो सेकंड रैंक पे रही भारतीय जनता पार्टी मात्र आठ सीटों के साथ, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को सात, वहीं कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सिस्ट को एक सीटें। तो कांग्रेस ने अपनी सरकार बनाई और राजा वीरभद्र सिंह फिर से Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री बने। नौवीं विधानसभा की बात करें, इसके इलेक्शन 1998 में हुए थे, जिसमें टॉप किया भारतीय जनता पार्टी ने 31 सीटों के साथ, कांग्रेस 31 सीटें, दोनों party major party equal seats पे थी। वहीं तीसरी पार्टी बनाई गई थी कांग्रेस से अलग होके सुखराम जी ने, जिसका नाम था हिमाचल विकास कांग्रेस। इस पार्टी ने पाँच सीटें हासिल की, इंडिपेंडेंट को एक सीटें, और हिमाचल विकास कांग्रेस ने सपोर्ट किया बीजेपी को, और प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल जी उस समय Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री बने। दसवीं विधानसभा की बात करें तो इसके इलेक्शन 2003 में हुए हैं। इस इलेक्शन में भी 68 सीटें थी, आईएनसी को 43 सीटें मिली, बीजेपी को मात्र 16 सीटें, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को 6 सीटें और बाकी अदर्स को 3 सीटें। तो कांग्रेस ने अपनी सरकार बनाई, राजा वीरभद्र सिंह ने फिर से मुख्यमंत्री के तौर पे शपथ ली। ग्यारहवीं विधानसभा की बात करें तो इसके इलेक्शन 2007 में हुए थे, वहीं कुल सीटें थी 68, बीजेपी ने 41 सीटें हासिल की, वहीं कांग्रेस ने मात्र 23 सीटें, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ने 3 सीटें, और इस बार बहुजन समाज पार्टी जो कि उत्तर प्रदेश की एक बड़ी पार्टी है, उसने Himachal में एक कांग्रेस, Himachal ने एक पार्ट जो है सीट जीती बहुजन समाज पार्टी ने 2007 के इलेक्शन में। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो इस बार सरकार बनाई बीजेपी गवर्नमेंट ने और फिर से प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री बने 2007 में। बारहवीं विधानसभा की बात करें, इलेक्शन हुए थे 2012 में, कुल सीटें थी 68, कांग्रेस ने हासिल की 36 सीटें, वहीं बीजेपी मात्र 26 सीटें ही हासिल कर पाया, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ने 35 सीटें और हिमाचल लोक हिमाचल लोक पार्टी ने मात्र एक सीट हासिल की। तो इस तरह से विजय हासिल रही आईएनसी 36 सीटों के साथ। फिर से जो राजा वीरभद्र सिंह थे इनको फिर से मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। और लोकहित पार्टी, यहाँ पे लोकहित पार्टी ने मात्र, हिमाचल लोकहित पार्टी ने मात्र एक सीट हासिल की थी। तेरहवीं विधानसभा 2017 में इसके इलेक्शन, कुल सीटें 68, बीजेपी ने 44 सीटें हासिल की, वहीं आईएनसी ने मात्र 21 सीटें। इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को दो सीटें मिली, CPI communist party of India Marxist को मात्र एक सीट मिली और इस बार बीजेपी ने फिर से अपनी गवर्नमेंट हासिल की और सत्ता में आई और जयराम ठाकुर जी Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री बने। चौदहवीं विधानसभा जो वर्तमान समय में Himachal में चल रही है, इसके इलेक्शन 2022 दिसंबर में, नवंबर दिसंबर में हुए थे, जिसमें कुल सीटें 68 थी। कांग्रेस ने 40 सीटें हासिल की, बीजेपी इस बार मात्र 25 सीटें ही हासिल कर पाया और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स तीन सीटें। तो कांग्रेस की सरकार बनी और सुखविंदर सिंह सुक्खू नदौन कॉन्स्टिट्यूंसी से Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री, वहीं पहले Himachal के उप मुख्यमंत्री बने मुकेश अग्निहोत्री। चलिए अब डिस्कस करते हैं Himachal Pradesh के 2022 के विधानसभा इलेक्शंस के बारे में, किस तरह से इलेक्शंस में परफॉर्मेंस रही है अलग अलग पार्टीज की और कौन इसमें विजय हासिल की है। इसको शुरू करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। 2022 के विधानसभा इलेक्शन में भी कुल सीटें थी 68 और सरकार बनाने के लिए चाहिए थी 35 या 35 से ज्यादा सीटें। सबसे बड़ी विधानसभा सीट एरिया वाइज रही है लाहौल स्पीति, वहीं सबसे बड़ी विधानसभा सीट वोटर वाइज मतदाताओं के अनुसार सबसे बड़ी है सुलह पालमपुर के पास। 2022 के इलेक्शन में सबसे बड़ी विजय हासिल हासिल की है बिगेस्ट मार्जिन से जयराम ठाकुर जी ने, जिन्होंने हराया आईएनसी के चेतराम को अठतीस हजार एक सौ तिरासी के वोटों से विजय हासिल की है और ये हैं सिराज कॉन्स्टिट्यूंसी मंडी से। सबसे कम लोएस्ट मार्जिन से विन हासिल की 2022 के इलेक्शन में सुरेश कुमार जी जो आईएनसी के हैं, इन्होंने बीजेपी के डॉक्टर अनिल धीमान को हराया था मात्र 60 वोटों से और ये संबंध रखते हैं भोरंज कॉन्स्टिट्यूंसी हमीरपुर जिला के। 2022 के HP Vidhansabha election के शेड्यूल के बारे में जानें तो इलेक्शन की डेट अनाउंस हुई थी 14 अक्टूबर को 2022 में। नोटिफिकेशन आई थी 17 अक्टूबर को। नॉमिनेशन को भरने की लास्ट डेट थी 25 अक्टूबर और जो आपके नॉमिनेशन में कुछ गलतियाँ हैं उनको स्क्रूटनाइज करने के लिए, ठीक करने के लिए लास्ट डेट थी 27 अक्टूबर। लास्ट डेट थी कि अपना विड्रॉल वापस लेने की 29 अक्टूबर और जो इलेक्शन की डेट थी वो थी 12 नवंबर 2022 और जो काउंटिंग की डेट थी, जिस दिन ये काउंटिंग हुई वोटों की, वो थी 8 दिसंबर 2022। चलिए स्टैटिस्टिक्स के बारे में जानते हैं कि 2022 के इलेक्शंस के कुछ स्टैटिस्टिक्स। रजिस्टर्ड वोटर की बात करें तो कुल रजिस्टर्ड वोटर थे पचपन लाख बानवे हजार आठ सौ अट्ठाईस, जिनमें से मेल वोटर्स थे अट्ठाईस लाख चौवन हजार नौ सौ पैंतालीस, फीमेल वोटर थे सत्ताईस लाख सैंतीस हजार आठ सौ पैंतालीस, वहीं थर्ड जेंडर रहे हैं 38 टोटल वोटर्स।
पोलिंग स्टेशन की बात करें तो अर्बन एरियाज में कुल पोलिंग स्टेशन थे 646 और रूरल एरिया में कुल पोलिंग स्टेशन थे 7235। तो इस तरह से बोल सकते हैं कुल पोलिंग स्टेशन थे 7881। वहीं कैंडिडेट्स की बात करें तो मेल जो कैंडिडेट्स खड़े थे वो थे 388, वहीं फीमेल कैंडिडेट जो खड़ी थी वो थी मात्र 24। तो 2022 के HP Vidhansabha के इलेक्शन में कुल कैंडिडेट 412 खड़े थे जो कि एमएलए के पद के लिए लड़ रहे थे। पार्टीज और अलायंसेस की बात करें 2022 में कौन-कौन से HP Vidhansabha के इलेक्शन में पार्टीज और अलायंसेस खड़ी थी, तो सबसे पहले थी एनडीए। एनडीए बेसिकली बीजेपी पार्टी को दर्शाता है, जिसमें लीडर थे जयराम ठाकुर और ये 60 की 68 की 68 सीटों पे इन्होंने अपने कैंडिडेट खड़े किए थे। दूसरी थी यूपीए, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, जिसमें बेसिकली इंपॉर्टेंट पार्टी है कांग्रेस आईएनसी, जिसके लीडर हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू, जिसमें जो इन्होंने कुल 68 सीटों पे ही अपने कैंडिडेट खड़े किए थे। तीसरी पार्टी है आम आदमी पार्टी। आप पार्टी के कैंडिडेट जो लीडर थे Himachal Pradesh से, उनका नाम था सुरजीत सिंह ठाकुर और इन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किए 67 सीटों पे। लेफ्ट फ्रंट की बात करें, इसमें बेसिकली कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सिस्ट और कम्युनिस्ट पार्टी इंडिया, सिंपल दोनों पार्टी आती हैं। कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सिस्ट के लीडर थे राकेश सिंघा और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के श्याम सिंह चौहान। सीपीआई एम ने मात्र 11 सीटों पे कंटेस्ट किए इलेक्शन और सीपीआई ने सिंपल एक सीट पे कंटेस्ट किया इलेक्शन। बाकी अदर पार्टी के बारे में बात करें तो बहुजन समाज पार्टी ने फिर अपने हाथ आजमाए Himachal Pradesh के 2022 के विधानसभा इलेक्शन में, जिसमें Himachal Pradesh के इसके लीडर थे नारायण सिंह आजाद और इन्होंने मात्र 53 सीटों पे कंटेस्ट किया इलेक्शन। वहीं लास्ट पार्टी है राष्ट्रीय देवभूमि पार्टी, जिसके लीडर थे सुमि-, रुमित कुमार ठाकुर, जिन्होंने मात्र 29 सीटों पे इलेक्ट की, ए, कंटेस्ट किए इलेक्शन HP Vidhansabha के 2022 के। वोटर टर्न काउंट की बात करें कि इलेक्शन में किस जिला का किस तरह का परसेंटेज रहा है, तो Himachal के चंबा जिला की बात करें 5 सीटों में और वोटर की परसेंटेज रही 73.9%। वहीं कांगड़ा में वोटर का परसेंटेज रहा 71.91%। अगर इन सारे जिलों में देखा जाए तो सबसे ज्यादा वोटर काउंट रहा है सिरमौर जिला का, 79.91% के साथ सबसे ज्यादा वोट पड़े हैं सिरमौर जिला में। वहीं सबसे कम वोटों के बारे में बात की जाए तो सबसे कम वोट पड़े हैं Himachal में हमीरपुर जिला में, तो वो है Himachal, हमीरपुर जिला का वोटर काउंट है मात्र 71.80%। तो आ, यहाँ पे एक चीज नोटिस करने को आई, सबसे ज्यादा वोटर काउंट रहा सिरमौर डिस्ट्रिक्ट का और सबसे कम रहा हमीरपुर का। और Himachal का ओवरऑल Himachal का टोटल वोटर काउंट था 75.60, यानी 100 में से 75.6 लोगों ने ही वोट दिए और इस बार ये काफी अच्छी परफॉर्मेंस भी रही है।
रिजल्ट्स 2022 के HP Vidhansabha Elections के रिजल्ट्स, आईएनसी ने 40 सीटें जीती, बीजेपी ने 25 सीटें, बाकी अदर यानी कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स ने 3 सीटें। कुल रिजर्व सीटें थी 20, एससी की सीटें थी 17, एसटी की सीटें 3। परसेंटेज वोट शेयर की परसेंट के परसेंटेज के बारे में बात करें तो सबसे बड़ा, सबसे ज्यादा वोट शेयर मिला है आईएनसी को 43.90 और बीजेपी इस रैंक में रही है दूसरे नंबर पे 43% के साथ। सीटों का शेयर करें तो 58.82% सीटें हासिल कर गई आईएनसी और इन्होंने अपनी क्या कर ली, गवर्नमेंट फॉर्म कर ली Himachal में। बीजेपी को मात्र सीटों का 36.76% ही मिला है। वहीं वोट शेयर में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, पर फिर भी सीटों में ज्यादा लेगी कांग्रेस पार्टी। डिस्ट्रिक्ट वाइज और डिवीजन वाइज रिजल्ट्स को देखें तो कांगड़ा डिवीजन में जो है वो कुल 25 सीटें हैं, कांग्रेस ने 16 जीती, बीजेपी ने मात्र एक और इंडिपेंडेंट को भी एक मिली। वहीं मंडी डिवीजन में 24 सीटें हैं, कांग्रेस को 9 मिली, बीजेपी को 14 मिली और इंडिपेंडेंट को एक। शिमला डिवीजन की बात करें तो कुल 19 सीटें हैं, 15 कांग्रेस उड़ा ले गई, बीजेपी को मात्र 3 और इंडिपेंडेंट एक। तो इस तरह से कुल 68 सीटों में आईएनसी ने 40 सीटों के साथ अपनी सरकार बनाई। बीजेपी लीडर अपोजि-, अपोजिट पार्टी के तौर पे खड़ी है 25 सीटों के साथ, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ने 3 सीटें जीती हैं। वहीं कांगड़ा की बात करें तो कांगड़ा में जो कांगड़ा में जिला के हिसाब से बात करें तो चंबा में कांग्रेस ने 2 सीटें, बीजेपी ने 3 सीटें। वहीं कांगड़ा में कांग्रेस ने 10 सीटें और बीजेपी ने मात्र 4 सीटें। ऊना में कांग्रेस ने 4 सीटें हासिल की, बीजेपी ने मात्र 1। लाहौल स्पीति में एक ही सीट है और वो भी कांग्रेस उड़ा के लेगी। कुल्लू में 4 सीटें हैं जिसमें 2 बीजेपी को, 2 कांग्रेस को। मंडी में मात्र कुल 10 सीटें हैं जिसमें मात्र एक सीट आईएनसी को और 9 सीटें उड़ा गई बीजेपी। हमीरपुर जिला की बात करें तो 4 सीटें कांग्रेस को और इस बार बीजेपी को कोई भी सीट नहीं मिली, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट एक सीट ले गया। बिलासपुर जिला की बात करें तो 4 सीटों में से एक सीट कांग्रेस को, 3 सीटें बीजेपी को। सोलन जिला की बात करें तो 5 सीटों में से 4 कांग्रेस और एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ले गया। सिरमौर जिला की बात करें, 5 सीटों में से 3 कांग्रेस को, 2 बीजेपी को। शिमला जिले की बात करें, शिमला जिले में कुल 8 सीटें हैं, 7 कांग्रेस उड़ा के लेगी, एक बीजेपी को मिली। और वहीं लास्ट जिला है किन्नौर, किन्नौर में एक ही सीट है और एक सीट पे कब्जा हासिल किया कांग्रेस ने। तो इस तरह से ये थी परफॉर्मेंस HP Vidhansabha के इलेक्शन की। और इस video lecture में हमने डिस्कस किया पॉलिटिकल सिस्टम Himachal Pradesh का, नेशनल पॉलिटिक्स के बारे में बात की एंड State Politics के बारे में भी डिस्कस किया। उम्मीद है ये video lecture आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा है। video lecture पसंद आया है, video lecture को Like करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, अपने वैल्यूएबल कमेंट दें और आपके अपने यूट्यूब चैनल theconcept को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank You, जय हिंद, जय भारत, जय Himachal.